दोस्तों, ओल्ड इज़ गोल्ड में आपका स्वागत। भजनों के कार्यक्रम में देखिए, जो लोक भजन होते हैं उनके अंदर बड़ा मिठास होता है और बड़ी सार की बात होती है। मैं आपको लोक भजन सुनाऊंगा क्योंकि ये हमारी बहुत पुरानी परंपरा है और सबसे पहले यही सब कुछ था, इसके बाद में ही बाकी सब बने हैं, क्लासिकल वगैरह सब बाद में बने हैं। सबसे पहले लोक भजन ही थे। मैं आपको लोक भजन का मतलब यह होता है कि आप जैसे हैं आप वैसे ही रहें, फालतू का दिखावा करने की कोई आवश्यकता नहीं होती, इतना उनके अंदर मार्मिकता होती है। तो एक मैं भजन आपको सुनाता हूँ। कबीर मंदिर लाख का जड़िया ही रे लाली, दिवस चारी का पेशना बिनस जाएगा काली। कबीरदास जी कहते हैं कि मंदिर लाखों रुपए का बनाओ, करोड़ों रुपए का बनाओ, हीरे लगाओ, लाल लगाओ, उसमें तरह तरह के आप फूल खिलाओ, लेकिन अरे तू चार दिन का मेहमान है, तुझे जाना पड़ेगा, क्यों इतना आडंबर करता है? क्या आडंबर करता है? अरे दुनिया उल्टी रीत चलावे, जारो अर्थ समझ नहीं आवे। ये संसार, ये दुनिया उल्टी रीत चलते हैं, जिसका कोई मतलब समझ में नहीं आता है। दुनिया उल्टी रीत चलावे, जारो अर्थ समझ नहीं आवे। ए अर्थ समझ नहीं आवे भाई, ए अर्थ समझ नहीं आवे भाई। दुनिया उल्टी रीत चलावे, ज्यारो अर्थ समझ नहीं आवे। अरे भेरू जी से बेटो मांगे एक बकरे के ताई। भेरू जी से बेटो मांग्यो एक बकरे के ताई। अरे आप रे पुत्र ने गोद खिलावे, आप रे पुत्र ने गोद खिलावे, कंठ पर आया काटे, दुनिया उल्टी रे चलावे, ज्यारो अर्थ समझ नहीं आवे। एक साहूकार के संतान नहीं हो रही थी, बेटा नहीं हो रहा था, तो लोक देवता भेरू जी उनका पेड़ के नीचे स्थान था। कि महाराज मेरे को एक बेटा दे दो, मैं आपको एक बकरा चढ़ा दूंगा। और एक बढ़िया हट्टा कट्टा बकरा खरीद के और मोटे रस्से से ले जाके, बनिया ही तो था, पेड़ के बांध दिया कस करके। और कुदरत की मेहरबानी, तो बकरा काफी देर तक तो पी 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 करता रहा, भूखा रहा, प्यासा रहा। तो पेड़ के पास वो जो मूर्ति थी उसके बांधा था, तो भूखा प्यासा वो कहाँ तक रहे। तो उसने दौड़ लगानी शुरू की। बकरे में बड़ी ताकत होती है, तो रस्सी से भेरू जी की जो मूर्ति है वो घिसती जा रही और बकरा आगे जाता जा रहा। ये हालत उसकी भेरू जी की हो रही। तो उधर से माताजी आ रही थी, तो उसने कहा, भेरू तेरा ये क्या हाल हो रहा है? तो भेरू जी ने कहा कि माता, मड में ही मटके करो, कभी इस बनिए को बेटा दे के देखो तो क्या हाल होता है, तुम भी मालूम पड़ जाएगा। <laughs> मैंने बनिए को बेटा दिया, मेरी ये हालत हो गई, दुनिया उल्टी। यानी कि एक बकरे की बलि देने के लिए अपने बेटे को मांगा उन्होंने, तो अपने बेटे को गोद खिलावे और दूसरों के कंठ काटे, हैं, ये कोई उचित नहीं। इसी तरह लोग भेंट करते हैं कि मैं तेरे को बकरा चढ़ा दूंगा, बकरे की बलि देते हैं, मुर्गे की बलि देते हैं। क्यों ऐसा अन्याय करते हैं? इससे कुछ नहीं होना। दुनिया उल्टी रीत चलावे, ज्यारो अर्थ समझ नहीं आवे। ए अर्थ समझ नहीं आवे भाई, ए अर्थ समझ नहीं आवे भाई, अर्थ समझ नहीं आवे। दुनिया उल्टी रीत चलावे, ज्यारो अर्थ समझ नहीं आवे। अरे पत्थर रो एक नाग बनायो, जिने पूजबा जावे। पत्थर का नाग की आकृति बना के उसकी स्थापना करते हैं और औरतें आदमी उसको पूजने के लिए जाते हैं। किसको? पत्थर पे नाग की आकृति को। अरे पत्थर रो एक नाग बनायो, जिने पूजबा जावे। अरे साचकलो नाग घरा में आवे, साचकलो नाग घरा में आवे, उन ले लाठी धमकावे रे, दुनिया उल्टी रीत चलावे, यारो अर्थ समझ नहीं आवे। ए अर्थ समझ नहीं आवे भाई, ए दुनिया उल्टी रीत चलावे। उस नाग को, पत्थर की नाग को तो पूजने जाते हैं और घर में असली नाग आता है तो ले लाठी लेकर के और मारते हैं उसको। दुनिया उल्टी रीत चलावे, यारो अर्थ समझ नहीं आवे। अरे गारा की गणगौर बनावे, जिने पूजबा जावे। गारा बोलते हैं मिट्टी को, उसकी गणगौर बनाते हैं, औरतें पूजा करती है। गारा री गणगौर बनावे, बिने पूजबा जावे।
वा तो मूर्ति मुख सन बोले, वा तो मूर्ति मुख सन बोले, उन समदरिये तरी आई रे, दुनिया उल्टी रे चलावे। ज्ञारो अर्थ समझ नहीं आवे। अब ऐसी सुंदर प्रतिमा बनाते हैं, उसको पूजते हैं और बाद में तालाब में ले जाके विसर्जन जिसको कहते हैं, फेंक देते हैं। दुनिया उल्टी रे चलावे, यारो अर्थ समझ नहीं आवे। अरे जीवता बाप न रोटी न देवे, नित उठ राड़ मचावे। माता पिता जब तक जिंदे रहते हैं, उनको पूरी रोटी भी नहीं देते, उनकी सेवा नहीं करते, रोजाना लगड़ते हैं, झगड़ते हैं, कुछ न कुछ कहते रहते हैं बूढ़े बाप को। जीवता बाप न रोटी न देवे, नित उठ राड़ मचावे। अरे मरिया बाद मैं मूछ मंडावे। आहा, आहा। मरिया बाद मैं मूछ मंडावे, नौ मण खांड गलावे रे, दुनिया उल्टी रे चलावे। जारो अर्थ समझ नहीं आवे, ए अर्थ समझ में न आवे भाई। हे अर्थ समझ नहीं आवे भाई, दुनिया उल्टी रे चलावे, यारो अर्थ समझ नहीं आवे। तो माता पिता जब तक जीवित हैं उनकी कोई पूछ नहीं, उनसे लड़ते हैं, झगड़ते हैं। जब उनका देहांत हो जाता है तो नौमण खांड गलावे। खांड का मतलब चीनी से होता है। खूब मिठाइयाँ बनती है, गांव के गांव को निमंत्रण देते हैं कि आओ जिमो, खाना खाओ, और बैठे मूछों पे ताव देते हैं। दुनिया उल्टी रे चलावे। कहीं कहीं सोमन खांड का लिखा है, कहीं कहीं नौमन खांड का लिखा है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। उल्टी रे चलावे, यारो अर्थ समझ नहीं आवे। अरे घर की खांड करी करी लागे, गुड़ गाड़ियां को मीठो लागे, घर की खांड करकरी लागे। यानी कि घर की जो चीन, चीनी होती है, घर की कोई चीज होती है, वो तो करकरी लगती है, और जो गाड़ियों के अंदर गुड़ जाता है वो मीठा लगता है, क्योंकि मुफ्त में हाथ आ जाए। घर की खांड कर करी लागे, गुड़ गाड़ियां रो मीठो लागे। कालू राम भजन बनावे, कालू राम भजन बनावे, कालू राम भजन बनावे, पछे पोल में ढोल बाजे, दुनिया उल्टी रीत चलावे, जारो अर्थ समझ नहीं आवे। दुनिया उल्टी रीत चलावे, जारो अर्थ समझ नहीं आवे। हे अर्थ समझ नहीं आवे, हे हे अर्थ समझ नहीं आवे जारो, दुनिया उल्टी रीत चलावे। ये संसार क्या करता है, कहता क्या है, करता क्या है, इसका अर्थ समझ में नहीं आता, इसकी माया समझ में नहीं आती। दुनिया उल्टी रीत चलावे, जारो अर्थ समझ नहीं आवे। ये अर्थ समझ नहीं आवे भाई, ये हे अर्थ समझ नहीं आवे भाई, मतलब समझ न आवे भाई। दुनिया उल्टी रीत चलावे, ज्यारो अर्थ समझ नहीं आवे। ये कबीरदास जी के ही वचन है कि संसार के अंदर इस तरह क्यों होता है।